तो वो चीजें हम बाद में सीखेंगे। फिलहाल अभी क्योंकि आपको बेस देना है तो अभी हम डायरेक्टली एक्टिव वॉइस में यानी कि कर्तृवाच्य में ही चलेंगे। और कर्तृवाच्य में क्या क्या होता है अब आप इसको भूल जाइए। एक होता है भाववाच्य भी होता है, तो वो सब आपको बाद में अगली वीडियो में बताऊंगा। अभी आप सिंपल आप इतना समझ लीजिए यहाँ पर कि आपको क्या समझना है। आपको समझना है कि एक प्रथम पुरुष होता है, एक मध्यम पुरुष होता है, एक उत्तम पुरुष होता है। उत्तम पुरुष यानी कि वक्ता यानी कि मैं, मध्यम पुरुष यानी कि श्रोता यानी कि तुम, प्रथम पुरुष यानी कि थर्ड पर्सन, किसी के बारे में बात कर रहे हैं। इसमें कौन आ सकता है भाई? तो इसमें बालक आ सकता है, इसमें राम आ सकता है, इसमें श्याम आ सकता है, इसमें गीता आ सकती है, इसमें सीता आ सकती है, कोई भी आ सकता है, आ सकती है, ठीक है। लेकिन मध्यम पुरुष में फिक्स है कि तुम आएगा, तुम, त्वम आएगा। और जो ये त्वम है ये कहां से आया है? तो यह है युष्मद के शब्द रूप से। कौन सा है भाई? वहां पे हम सिर्फ और सिर्फ प्रथमा विभक्ति को ही लेकर के यहाँ पर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम कर्ता कर्तृवाच्य समझ रहे हैं, तो यहाँ पे कर्ता प्रधान है, तो कर्ता यानी कि प्रथमा विभक्ति, और प्रथमा विभक्ति युष्मद का यहाँ पे त्वम, युवाम और यूयम होता है। और उसी प्रकार हम उत्तम पुरुष का भी प्रथमा विभक्ति लाएंगे, और उत्तम पुरुष में अहम का यानी कि अस्मद का हम प्रथमा विभक्ति में जाएंगे और वहां से लेकर के आएंगे, पट वहां से क्या लेकर के आएंगे? अहम, आवाम और वयम। क्लियर? और उसी प्रकार जो प्रथम पुरुष है इसका यहां से अगर हम सर्वनाम की बात करते हैं तो एतद का पुल्लिंग में जाएंगे और वहां से हम प्रथमा विभक्ति को लेकर के आएंगे तो ये वाला बनेगा, ठीक है, ये वाला बनेगा। और अगर हम स्त्रीलिंग में जाते हैं तो ये वाला बनेगा, अगर हम नपुंसकलिंग में जाते हैं तो यहाँ पे एतत् आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार आप यहाँ पे ला सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको ये सारी चीजें बता दी हैं। अब मैं आपको नेक्स्ट चीज बताता हूँ, इसको मैं यहाँ से क्लियर करता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं, सिंपली आप धातु रूपाणी देख रहे हैं। तो ये जो धातु है, ये धातु धातु जैसे कि कोई भी मूल शब्द जैसे कि पट है तो इसको हम धातु बोलते हैं। और ये जो बन रहा है अभी, ये सब जो चल रहा है, ये सब चल रहा है परस्मैपद का, ये सब है जो भी लकार चल रहे हैं, ये सब, ये लकार जो चल रहा है, जैसे कि ये है वर्तमान काल में है, ये भविष्य काल में है, ये जो है ये है अतीत काल में है। तो ये सब अभी परस्मैपद में चल रहा है। और परस्मैपद और जो भी मैं बोल रहा हूं आत्मनेपद, ये सब कैसे बनते हैं, ये सब भी आपको नॉलेज होना चाहिए ना। तो ये ये जो है ये मूल धातु है और इसी से इस सभी का निर्माण हुआ है। तो ये सब कैसे बनते हैं, तो संस्कृत में प्रत्यय का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। तो जब पठ में आप प्रत्यय जोड़ते हैं, जो ये सब आप देख रहे हैं, ये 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 जो भी आपके संस्कृत में क्लास सिक्स में दिया गया है, जितना भी ये सब दिया गया है, लट लकार, लिट लकार, जो भी है, अस्था, ये सब जो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, नी का ये सब, तो ये सब जो है परस्मय पद में है। और अब जो मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, परस्मय पद में अगर आपको बनाना है इस तरह का, तो वहां पर जो संस्कृत में नौ प्रत्यय हैं स्टार्टिंग के, स्टार्टिंग के नौ प्रत्यय जो हैं, जैसे कि तिप, तस, झी, सिप, थस, थ, मिप, वस, मस, तो ये जो नौ हैं इससे बनता है परस्मय पद का ये सब, ये सब धातु रूप बनता है, ठीक है। और आत्मनेपद का जो अब अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस तरह का आत्मनेपद होता है। तो ये सब जो बनता है, ये सब बाकी के अंतिम के नौ, अंतिम के नौ प्रत्यय संस्कृत के मिलाने से बनते हैं। वो सब प्रत्यय हैं जैसे कि त, आताम, झ, थास, अथाम, ध्वम, ईट, वही, महिंग। तो ये सब जो आप देख पा रहे हैं नौ, ये सब हैं, इससे हम बनाते हैं आत्मनेपद के इस तरह के धातु रूप को। तो आत्मनेपद का कहाँ पर यूज है? वहां पर कर्मवाच्य में यूज है और भाववाच्य में यूज है, उसका अगर आप बात करते हैं तो। और जो परस्मय पद है, इसका इस तरह के धातु रूप का, इस तरह के क्रिया का यूज कहाँ पर आप करेंगे? इस तरह का क्रिया का आप यूज करेंगे सिंपली कर्तृवाच्य वाले सेंटेंस में, यानी कि जो आज मैंने आपको सिखाया है जिस तरह का सेंटेंस, इस तरह का आप वाक्य बनाएंगे। तो अब मैं आपको कुछ वाक्य बना करके दिखाता हूं, तो आप देखिए। तो देखिए, जैसे कि मुझे एक वाक्य बनाना है, बालक पढ़ता है, तो मैं यहाँ पर कैसे वाक्य बनाऊंगा आप बताइए। अब देखिए, मैं लिख रहा हूं बालकः, मेरे पास एक ही बालक है तो वो आएगा बालकः। तो क्योंकि बालकः जहां से हम लाए हैं, ये हम लाए हैं संज्ञा है एक, ठीक है, और ये आया है बालक के शब्द रूप से, पुल्लिंग से आया है, प्रथमा विभक्ति है, ठीक है, प्रथमा विभक्ति है, और एक वचन है, और एक वचन है, इसी के लिए हम इसको इस टेबल में लाएंगे, ठीक है। तो एक वचन है, इसी के लिए हम इसको इस टेबल में यहाँ पर लाए हैं, इस टेबल में लाए हैं, ठीक है। और ये आएगा प्रथम पुरुष के साथ में ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि बालक जो है ये कोई थर्ड पर्सन है, ये मैं नहीं हूं, ये तुम नहीं, ये आप नहीं है, ये किसी हम दूसरे के बारे में बात कर रहे हैं। मैं आपको बोल रहा हूं कि बालक पढ़ता है, ठीक है, तो ये बालक कोई और है, ये आप नहीं है, इसी के कारण ये प्रथम पुरुष में आएगा। अब मैं बोलता हूं आपसे तुम पढ़ते हो, मैं बोल रहा हूं आपसे तुम पढ़ते हो, तो यहां पर हम लेंगे एक वर्ड लेते हैं त्वम। तो ये जो त्वम है ये कहां से आया है? ये आया है युष्मद के युष्मद के शब्द रूप से प्रथमा विभक्ति, और क्योंकि एक वचन है तो इसी के लिए हम इसको एक वचन में डाले हैं, ठीक है। अब ये जो आएगा ये सिर्फ और सिर्फ मध्यम पुरुष में ही आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि त्वम के लिए, त्वम यानी कि तुम, और तुम के लिए मैंने आपको बताया था मध्यम पुरुष यानी कि सेकेंड पर्सन, तो यही तो श्रोता है, मैं आपसे ही बोल रहा हूं, तुमसे बोल रहा हूं मैं, तो ये श्रोता है, ये सेकेंड पर्सन है, और इसी के लिए यहाँ पे हम त्वम लाएंगे, त्वम पट से लिखेंगे तो ये एकदम सही होगा। अब अब मैं लिखता हूं यहाँ पर अहम, तो अहम कहाँ से आया है? अहम आया है अस्मद शब्द रूप से, अस्मद का शब्द रूप होता है, वहां से प्रथमा विभक्ति एक वचन है, इसी के लिए हम इसको एक वचन वाले साइड में लिखे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक वचन है इसी के लिए हम इसको एक साइड, एक वचन के साइड में लिखे हैं। और ये उत्तम पुरुष यानी कि मैं, मैं कौन है, यानी कि वक्ता, मैं बोल रहा हूं और मैं मैं फर्स्ट पर्सन हूं, मैं वक्ता हूं, इसी के लिए जो अहम है यानी कि अहम यानी भी मैं, इसी के लिए इसी में आएगा। अब जो अहम का जो दूसरा जो जो यहाँ पे दूसरा द्विवचन में जो होता है आवाम, तो क्योंकि उसका द्विवचन जो है आवाम है तो इसी के लिए ये द्विवचन वाले कॉलम में आएगा, यहाँ पे द्विवचन वाले में आ गया। अब ये जो है ये इसी लाइन में ही आएगा, इसी लाइन में आएगा, उत्तम पुरुष के ही लाइन में आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि मैं यहाँ पे जो हम बोल रहे हैं, हम लोग, हम दो आदमी पढ़ते हैं, सपोज that हम दो आदमी पढ़ते हैं, तो हम दो यानी कि हम ही लोग बोल रहे हैं, वक्ता है, फर्स्ट पर्सन है, तो इसी के लिए उत्तम पुरुष में आएगा। अब यहां पर हम लिखते हैं वयम, तो ये हो गया हम लोग, मतलब कि तीन आदमी हैं या तीन से ज्यादा हैं हम लोग, तो हम लोग पढ़ते हैं वयम पठामः, ठीक है, वयम पठामः सही है। और ये बहुवचन है वयम, इसी के लिए बहुवचन वाले में आया है। और कहां पर जाएगा? उत्तम पुरुष में जाएगा। क्यों? क्योंकि वो फर्स्ट पर्सन है, वक्ता है, मैं अपने आप, हम लोग अपने आप को बोल रहे हैं, तो ये चीजें हैं। और संस्कृत में जो ऑर्डर है, जैसे कि पठामः वयम लिख देंगे आप, तो ये भी गलत नहीं है, ये ऑर्डर संस्कृत में इंपॉर्टेंट नहीं होता है, आप ऑर्डर कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन हाँ अच्छा लगने के लिए, समझने के लिए आप पहले लिखेंगे वयम फिर लिखेंगे पठामः, तो भी ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन नंबर नहीं कटेगा। अगर आप पठामः वयम लिख देते हैं, अगर आप पठावा आवाम लिख देते हैं, यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं, पूर्ण विराम देते हैं, तो सही है। अब देखिए त्वम का जो इधर द्विवचन में आता है, ये आता है त्वम, और एक क्या आएगा युवाम, युवाम आएगा। तो जो युवाम पठता है ये भी सही है। क्यों आया? क्योंकि ये द्विवचन है, तो द्वि द्विवचन वाले कॉलम में आया है और मध्यम पुरुष में जाएगा। क्यों? क्योंकि हम श्रोता के बारे में बात कर रहे हैं, तुम, तुमसे बात कर रहे हैं, तो तुम के लिए मध्यम वाला जो है मध्यम पुरुष रिजर्व है। यहाँ पर क्या आएगा? यूएम, ये तो आपको पता ही है, तो यूएम, यूएम यहाँ पे पठत, अभी जो हम आपको बता रहे हैं सिर्फ और सिर्फ पठ का सिर्फ हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, लेकिन यही सेम चीज, सेम चीज आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे चरती के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, खेलती के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, खेल के लिए, चर के लिए, या फिर जो भी होता है, जैसे धावती कर सकते हैं, धावती मतलब दौड़ना, नृत्यति कर सकते हैं, डांस करना, गच्छति कर सकते हैं, जाना। तो आप किसी भी, किसी भी धातु के साथ, किसी भी धातु के साथ अगर आप उसके इस तरह के रूप में आते हैं, इस तरह के पुरुष में जाते हैं, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेम चीज, ये जो त्वम है, जो युवाम है और यूएम है, ये सब बालक है, ये सब फिक्स रहेगा। और जो ये है, ये वाला पठती पठता क्रिया आप चेंज कर लीजिएगा तो आपका वाक्य भी चेंज हो जाएगा। यानी कि जैसे कि हमने लिखा बालका पठती, बालका पठती, अब हम लिखते हैं बालका धावती, फिर हम लिखते हैं बालका नृत्यति, फिर हम लिखते हैं बालका कुछ भी, बालका गच्छति। तो देख रहे हैं कितने सारे वाक्य आप बना पा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एक लाइन से। तो आप तो आप यहां से बनाते हैं इतने सारे वाक्य, फिर यहां से बनाते हैं त्वम पठसी, त्वम पठसी, त्वम गच्छसी, त्वम चलसी, त्वम खेलसी, कुछ भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर एक चीज बच रहा है, तो यहाँ पर भी आप आ जाए, जैसे कि यहाँ पे हम क्या लेंगे, तो बालका है तो हम यहाँ पर क्या लेंगे, बालको लेंगे, यानी कि बालक का पुल्लिंग में या फिर स्त्रीलिंग में या फिर नपुंसक लिंग में आप किसी में भी जाकर के प्रथमा विभक्ति का द्विवचन उठा करके आप लाइए, यहाँ पर डाल दीजिए, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो बालक हो, चाहे वो बालिका हो, यानी कि आप स्त्रीलिंग में जा रहे हैं बालिका के लिए। आप यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था सर्वनाम, यानी कि जैसे कि सह बताया था, तो सह तो आएगा यहाँ पर एक वचन में, द्विवचन में क्या आएगा, यहाँ पे आएगा तौ, तो यहाँ पर आ जाएगा तौ पठता, तो ये भी सही है आपका। अगर आप लिखते हैं तौ पठता तो ये भी सही है। अब बहुवचन में क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे आप ते, तो अगर आप ते लिखते हैं, अगर आप ते लिखते हैं इस तरह का और लिखते हैं ते पठंती, तो ये भी सही है। तो ये जो ते है ये कहाँ से आया, ये आया ते कहाँ से आया, सह तौ ते, सह ये वाला आया है तत् से, तत् इसका मूल शब्द है, इसका चलता है तीनों लिंगों में, क्या चलता है, शब्द रूप चलता है, वहां से हम प्रथमा विभक्ति का वचन के हिसाब से यहाँ पर ला करके सेट कर देंगे और यही इस तरह से आपका वाक्य बन रहा है। तो आप देख रहे हैं ना कि आप कितना सारा आप यहाँ से वाक्य बना रहे हैं और बिल्कुल सही सही। तो मैंने आपको बताया ये सारी चीजें आप अप्लाई कर सकते हैं किसके लिए, बहुत सारी क्रिया के लिए, पढ़ती है, चलती है, खेलती है, धावती है, कुछ भी आप कर सकते हैं। तो सारी क्रिया के साथ आप ऐसा कर सकते हैं। और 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 ध्यान से, ध्यान से, जैसे कि अब लिट लकार है तो आपने यहां तो किया ही किया, अब जैसे कि ये लिट लकार है, लोट लकार है, लंग लकार है, विधिलिंग लकार है, तो उस सब में भी ये सब जो है, जैसे कि आवाम है, त्वम है, यूयम है, वयम है, अहम है, त्वम है, ये सब का पोजीशन वैसा ही फिक्स है। ये सब ये सब अटल नियम है कि यहाँ पर यहाँ पर अस्मद का फर्स्ट, यहाँ पर अस्मद का प्रथमा विभक्ति वाला ही सब आएगा, फिक्स है। यहाँ पर युष्मद का प्रथमा विभक्ति वाला तीनों वचन में ही यहाँ पर आएगा, फिक्स है, ठीक है। चाहे वो किसी भी आप लकार में जाएं, किसी भी लकार में जाएं, वो फिक्स है, यहाँ पर यही आएगा। और प्रथम पुरुष में कौन आएगा? प्रथम पुरुष में फिक्स है कि संज्ञा का या सर्वनाम का प्रथमा विभक्ति वाला वचन के हिसाब से यहाँ पर आ जाएगा, ये फिक्स है। किसके लिए फिक्स है? सबके लिए फिक्स है। लट लकार में भी, लिट लकार में भी, लंग लकार में भी, लोट लकार में भी, सब में। यहाँ पर भी, यहाँ पर अगर आप सेट कर दें लिट लकार में, देखिए सेम सेम बालक पठिष्यति एकदम सही है, त्वम पठिष्यसि एकदम सही है, अहम पठिष्यामि एकदम सही है। इसी प्रकार ये यहाँ पर अगर आप देते हैं, यहाँ पर बालक अपठत ये भी सही है, त्वम अपठः ये भी सही है, अहम अपठम ये भी सही है, सब सही है। तो जो ये जो है आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, ये फिक्स है, ये फिक्स है, यही इसका स्वरूप है। और इसको हम बस यहाँ पर इस सब को आप क्रिया को चेंज कर सकते हैं, या तो आप लकार को चेंज कर लीजिए, चाहे तो आप अनुज्ञा आदेश में ले आइए, विधि लिंग लकार में ले जाइए, आप अतीत में ले जाइए, किसी में ले जाइए और किसी क्रिया को ले जाइए, चलती पटती। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे में क्या लिखा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये सब, ये सब जैसे कि एवं एवं, इस तरह ही हंस, चल, खेल, खाद, पा, दृश्य, जो ये सब है, ये सब के साथ, सब के साथ सब यहाँ पे आएगा। जैसे कि है ना, ये चल चल, तो यहाँ पे चलतू आ जाएगा, चल आ जाएगा, चलानी आ जाएगा। तो इस तरह से आप कितने सारे वाक्य बना सकते हैं बस इसको फिक्स करके। देख रहे हैं ना, मध्यम पुरुष त्वम फिक्स है, युवाम फिक्स है, यूयम फिक्स है। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, बार बार रिपीट कर रहा हूं यही चीज, सेम चीज रिपीट कर रहा हूं कि सेकेंड पर्सन में श्रोता होता है, और श्रोता यानी कि तुम, और तुम, तुम के लिए हम जाएंगे युष्मद में, वहां से प्रथमा विभक्ति को उठा करके यहां पर लाके रख देंगे तीनों वचन के हिसाब से। उसी प्रकार उत्तम पुरुष यानी कि मैं, और मेरे लिए अहम के, अहम कहां से आया, तो ये अस्मद से हम प्रथमा विभक्ति का जाकर के पूरा का पूरा वचन के हिसाब से यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। और इसी प्रकार प्रथम पुरुष में यानी कि अन्य किसी हम तीसरे आदमी के बारे में बात कर रहे हैं, जैसे कि हो जाएगा कोई भी संज्ञा या सर्वनाम, जैसे कि बालक हो सकता है, लता हो सकता है, सीता हो सकती है, गीता हो सकता है, मुनि हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है, भानु हो सकता है, कोई भी हो सकता है। और साथ ही साथ सर्वनाम भी हो सकता है, जैसे कि तत् या एतत् का रूप लाएंगे आप, और किसी का भी बालक का भी किसी भी लिंग में जाएं, वहां से आप उठा करके डायरेक्टली क्या लेकर के आएंगे, आप लेकर के आएंगे प्रथमा विभक्ति को। तो जो प्रथम पुरुष है इसमें तीन लिंग भी चलेंगे, ठीक है ना, तीन लिंग भी चलेंगे इसमें, लेकिन मध्यम पुरुष में तुम के लिए लिंग नहीं चलता है। यहाँ पर सिर्फ एक ही आपको शब्द रूप मिलेगा युष्मद, उसका सात विभक्ति ही बस होता है। उत्तम पुरुष का भी जो अस्मद है उसका भी लिंग नहीं चलता है, सिर्फ एक ही होता है। आमतौर पे जब आप पढ़ेंगे, जब आप अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये सारी चीजें हो गई, मैंने आपको समझा दिया। अब मैं इसको यहां से क्लियर कर देता हूं, तो आप समझ गए हैं। तो यही था आपका बेसिक ग्रामर, जिसमें हम संस्कृत में सिंपली हमने सीखा कि कारक और क्रिया का मिलान कैसे करते हैं। जो नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा Sanskrit Grammar पे, वहां पे भी हम बहुत सारी चीजें सीखेंगे संस्कृत में, यानी कि संस्कृत में हम फिर आगे सीखेंगे, आपको वाच्य सिखाएंगे, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, किसको कैसे हम इसमें से उसमें कैसे करेंगे। प्रत्यय, संस्कृत में प्रत्यय का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस है। जो आप ये सब देख पा रहे हैं, जो मूल शब्द है इसका, जैसे कि इसका मूल शब्द कौन सा है, इसका मूल शब्द है गम। तो गम से जो ये सब बन रहा है, गच्छति गच्छता गच्छन्ति, ये सब कैसे बना है, तो ये सब बना है प्रत्यय से। प्रत्यय को अगर आप मूल शब्द में जोड़ देते हैं, लास्ट यहाँ पर मूल शब्द में अगर आप प्रत्यय को जोड़ते हैं तो इस सब का निर्माण होता है। अठारह प्रत्यय है संस्कृत में ये सब बनाने के लिए। तो हम वो सब प्रत्यय भी देखेंगे, वाच्य परिवर्तन देखेंगे। अनुवाद का तो आज स्टार्टिंग था, बस एक मैंने आपको बेसिक दिया है कैसे आप वाक्य बनाते हैं। और, और एक और चीज बच रहा है यहाँ पे, आप सोच रहे होंगे कि जैसे कि हमने तो अभी हमने आपको क्या बताया, कर्ता का यूज बता दिया कि कर्ता वाला प्रथम विभक्ति को ला करके रख देंगे सेंटेंस में। तो हमने आज आपको सबसे छोटा वाक्य बनाया है यहाँ भी, जैसे कि सह है, ठीक है, तो ये जो सह है, सह पठतु, ये हमने सबसे छोटा वाक्य बनाया है आपके लिए, सबसे छोटा, यानी कि एक है क्रिया और एक है कर्ता। लेकिन जब आप लंबे वाक्य बनाएंगे, जैसे कि सह पुस्तकम पठतु, लिखेंगे यहाँ पे सह, लिख देता हूं मैं, सह पुस्तकम, पुस्तकम और पठतु, ठीक है, ये मैंने बनाया वाक्य, ठीक है। तो अभी देखिए ये कर्ता हो गया, एक हो गया आपका क्रिया, तो ये तो कर्ता हो गया, ये क्रिया हो गया। अब ये क्या है, तो ये है कर्म। कर्म क्यों है, क्योंकि देखिए ये द्वितीय विभक्ति में है, और द्वितीय विभक्ति में आपने क्या पढ़ा था, कर्ता ने, कर्ता ने, कर्म को, कर्म को, तो वह पुस्तक को पढ़े, जो यहाँ पे हम आदेश दे रहे हैं, अनुज्ञा या आदेश कर रहे हैं, वह पुस्तक को पढ़े, तो पुस्तक को कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को, तो जो ये है ये द्वितीय विभक्ति है और ये कर्म है यहाँ पर। तो ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने इस तरह से यूज किया। अब कर्म को हमने यूज कर लिया, हमने कर्म को यूज कर लिया। अब जो तृतीया, जो तृतीया विभक्ति होता है, कर्ता ने कर्म को करण से, करण से, तो आप उसका यूज कैसे करेंगे करण से का, तो उसका आप यूज करेंगे जैसे कि बालका जो है वो, जैसे कि वह जाता है, लिखेंगे सह गच्छति, ठीक है, हमने लिखा सह गच्छति, वह जाता है, ये हो गया क्रिया और ये हो गया कर्ता। तो अभी आप देखें कर्ता क्रिया। अब मैं आपको तृतीया विभक्ति का यूज करके दिखाता हूं, यानी कि करण कारक का। तो तृतीया विभक्ति जैसे कि मैं अगर लिखता हूं यहाँ पे यानेन, मैं यहाँ पर अगर लिखता हूं यानेन, एक मिनट, मैंने लिखा यानेन, तो वह यान से यानी कि वह जहाज से जाता है, तो से आया ना, से कर्ता ने कर्म को करण से, करण से, तो करण से यहाँ पे हम ले रहे हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं एक वाक्य में आपका तृतीया विभक्ति भी यूज हो रहा है, प्रथमा विभक्ति भी यूज हो रहा है कारक के तौर पे, और एक क्रिया भी यूज हो रहा है। तो इसी प्रकार, तो इसी प्रकार आप चतुर्थी विभक्ति का यूज कर सकते हैं के लिए जहां पर यूज होता है, और पंचमी का भी यूज कर सकते हैं जहां पर से होता है। तो यहाँ पर जो से होता है ये होता है अलग होने के लिए, जैसे कि वृक्षात पत्रानी पतंती, तो वृक्षात जो आया वो किसके लिए आया है, पंचमी विभक्ति के लिए आया। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, पत्ते गिरते हैं, तो पत्रानी के लिए आया है पतंती, ये है आपका पत्रानी, ये हो गया आपका मेन संज्ञा। इसी के, इसी के चलते यहाँ पे जो वर्ब आया है पतंती, पत्रानी बहुवचन है तो पतंती ये भी बहुवचन आया, ठीक है। और यहाँ पे वृक्षात आ गया, ये किसको दर्शा रहा है, पंचमी विभक्ति को, यानी कि अपदान कारक को षष्ठी के लिए। तो इसी प्रकार आप षष्ठी विभक्ति का भी यूज कर सकते हैं जिसमें कि का के की रा रे री होता है। जैसे कि यह, यह मेरा घर है, तो आप क्या लिखेंगे संस्कृत में, इदम मम गृहम अस्ति लिख सकते हैं ना आप, इदम मम गृहम अस्ति। तो जो मम आया, मम कहाँ से आया, मम आया कहाँ से आया, मम आपका मम आएगा अस्मद के, यानी कि मैं, यानी कि जो अस्मद रूप था जहां से हम अहम ले रहे थे प्रथमा विभक्ति के लिए, तो जो अहम ले रहे थे प्रथमा विभक्ति के लिए उसी का षष्ठी विभक्ति में मम होता है, तो आप वहां से ले सकते हैं। तो Sanskrit काफी इजी है और काफी अगर आप सोचेंगे तो भारी भी है, लेकिन, लेकिन अगर आप समझ पा रहे हैं जो मैंने आपको समझाया, अगर आप इसका 50% भी समझ गए इस वीडियो में तो काफी है। तो आप नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करें जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि वाच्य परिवर्तन, प्रत्यय, संधि, समास, अव्यय, अव्यय का ये बहुत ज्यादा यूज होता है, तो ये सब चीज भी हम आगे बात करेंगे।